टेस्ट भी कराया। फिलहाल पुलिस मामले की जांच पड़ताल कर रही है और आरोपियों से पूछताछ भी कर रही है। और हमारे साथ सहयोगी मिथिलेश जुड़ गए हैं। मिथिलेश, सवाल यही है कि अब आर्मी अफसर भी महफूज नहीं है अपने शहर में और यहाँ पर दूसरी भी घटना घटित हुई है। मामला, मामले में जानकारी विस्तार से।
देखिए, सबसे पहले मैं बता दूं आपको कि मैं उसी जगह पे मौजूद हूं जहां पर ये पूरी घटना घटी है और इस, ये जो जगह है इसे आर्मी का हिस्सा माना जाता है। यहाँ पे जो आर्मी के अधिकारी हैं यहाँ पर फायरिंग की प्रैक्टिस करते हैं, यहाँ पर बम फेंके जाते हैं और फायरिंग की ट्रेनिंग यहीं से दी जाती है। यानी ये जो पूरा कैंप एरिया है ये फायरिंग के, के लिए बनाया गया है और आर्मी के अधीनस्थ है। देखिए, और ठीक सामने अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर काफ़ी खूबसूरत प्राकृतिक नज़ारा है और इन्हीं नज़ारों को देखने के लिए, इन्हीं नज़ारों का लुत्फ़ उठाने के लिए बड़ी संख्या में लोग यहाँ पर आते हैं। बिल्कुल पास में ही राइट हैंड में अगर आप देखेंगे लगभग 500 मीटर दूर पर ही जाम गेट है और जाम गेट मध्य प्रदेश के पर्यटन स्थल में से एक है और यहाँ पर दिन भर चहल पहल बनी रहती है। इन खूबसूरत नज़ारे को लोग देखने के लिए यहाँ पर आते हैं। वहाँ पर चहल पहल बनी रहती है और जहाँ पर इस वक्त मैं मौजूद हूँ ये पूरा इलाका जो है ये काफ़ी सुनसान रहता है। यहाँ पर लोग आते जाते कम हैं और कपल, ज़्यादातर यहाँ पर कपल ही आते हैं जो यहाँ पर रील्स बनाते हैं, वीडियो बनाते हैं और कुछ देर यहाँ पर बैठते भी हैं। अब देखिए, पूरी जो घटना है मंगलवार रात की है और रात 11 बजे इस वक्त जहां मैं मौजूद हूं, रात 11 बजे सेना के दो आर्मी ट्रेनिंग ऑफिसर यहां पर अपनी कार से पहुंचते हैं। महिला अफसर उनके साथ मौजूद थी, ठीक इसी जगह पर जहां इस वक्त मैं मौजूद हूं। एक सेना के जो आर्मी ट्रेनिंग ऑफिसर है वो कार के अंदर महिला मित्र के साथ थे और बाहर की तरफ दूसरे जो ट्रेनिंग आर्मी ऑफिसर है वो अपनी महिला मित्र के साथ बाहर टहल रहे थे, घूम रहे थे। लेकिन उनकी गाड़ी की जो लाइट है वो चालू थी और उसी गाड़ी की रोशनी को देखकर जहां इस वक्त मैं मौजूद, यहां से 200-300 मीटर दूरी मेन रोड है, वो तस्वीर में भी नजर आ रहा होगा। उसी मेन रोड से कुछ छह बदमाश जो हैं वो निकल रहे थे, गुजर रहे थे और वहां से लाइट की रोशनी देखकर वो अंदर आ जाते हैं। अंदर आने के बाद में यहाँ पर सेना के जो ट्रेनिंग आर्मी ऑफिसर हैं उनके साथ मारपीट करते हैं और मारपीट करने के बाद में एक कपल को बंधक बना लेते हैं। यानी एक ट्रेनिंग आर्मी ऑफिसर और जो उनके साथ महिला मित्र थी उन्हें 10 लाख रुपए लेने के लिए यहाँ से भेज देते हैं। चूंकि इस वक्त यहाँ मैं भी मौजूद हूँ और मोबाइल का जो नेटवर्क है वो शायद एक दो ही मोबाइल में आएगा और बाकी मोबाइलों में यहाँ पे नेटवर्क नहीं है। नेटवर्क की काफ़ी समस्या है यहाँ पर। जब वो बाहर यहाँ से निकलते हैं, निकलने के बाद में वो अपने सीनियर कमांडिंग ऑफिसर को पूरी घटना के बारे में बताते हैं और साढ़े चार बजे लगभग पुलिस यहाँ पर पहुँचती है। पुलिस के साथ वो यहाँ पर जब तक पहुँचते हैं तब तक जो आरोपी है वो यहाँ से भाग निकलते हैं। लेकिन अब पूरी घटना जो है उसमें सब एफ I R दर्ज हुई है। उसमें ट्रेनिंग आर्मी ऑफिसर ने ये कहा कि जब पैसे लेने के लिए उनके दोस्त को और महिला मित्र को यहाँ से भेज दिया गया था, उस दौरान पर वो जो सुनसान वाला स्थान है, जो सुनसान इलाका है, यहाँ पर उनकी महिला मित्र को ये छह आरोपी लेकर जाते हैं वो जंगल के सुनसान वाले हिस्से में। और ये देर रात तो यहाँ कोई भी नहीं आता है। यहाँ पर लोग कहते हैं कि जानवर भी दिखते हैं और इसलिए यहाँ पे लोगों का आना जाना कम रहता है। आर्मी का एरिया और आम आम लोगों के लिए पूरी तरीके से प्रतिबंधित है। तो उसी सुनसान वाले जगह पर लेकर जाते हैं और वहाँ से जब वो लौटती हैं तो उनके शरीर पर काफ़ी चोट के निशान रहता है, पूरे जो कपड़े हैं वो मिट्टी से सने रहते हैं। और और फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि शायद उनके साथ गैंग रेप की घटना की गई थी, गैंग रेप की वारदात को अंजाम दिया गया था और उसी आशंकाओं को लेकर एफआईआर भी दर्ज की गई है। दो आरोपी गिरफ्तार हो चुके हैं, चार आरोपियों की तलाश जारी है। पंद्रह किलोमीटर का जो आसपास के एरिया है, इन्हीं पंद्रह किलोमीटर के रहने वाले ये सभी आरोपी हैं। अब उनसे लगातार पूछताछ चल रही कि उन्होंने क्या इससे पहले भी किसी घटना को अंजाम दिया था, लेकिन ये जो पूरा इलाका है वो आर्मी का है। और ठीक दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे तो एक नोटिस बोर्ड भी लगा हुआ है कि सावधान, यहाँ खतरा है, किसी भी वस्तु को यहाँ पर हाथ न लगाएं, यहाँ पर बम भी पड़ा हुआ मिल सकता है, इसलिए उसे बिल्कुल न छुए। और ये जो जगह है यहाँ पे आम इंसान के आने के लिए पूरी तरीके से प्रतिबंधित है। सिर्फ ये आर्मी के काम के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। आर्मी का ये फायरिंग रेंज है और द इन्फेंट्री स्कूल का ये एक हिस्सा है, यानी यहाँ पर आने जाने की जो इजाज़त है वो सिर्फ आर्मी के लोगों के लिए, सेना के लोग ही यहाँ पर आ जा सकते हैं, आम इंसान आ जा नहीं सकते। लेकिन जब हम यहाँ पिछले दो घंटे से
पर मिथिलेश, हम पूर्व में भी देख चुके हैं ये जो जगह है, हम जाम गेट की अगर हम बात करें, जाम गेट की तरफ जो रास्ता जाता है या मंडलेश्वर महेश्वर जो रास्ता जाता है, बहुत सुनसान भरा रहता है और रात के समय बहुत सारी घटनाएं यहाँ पर हो भी चुकी हैं। तो हमेशा ये कहा जाता है कि यहाँ पर सावधानी से जाएं और कोशिश करें कि रात के समय ना जाएं। तो एक सवाल यहाँ पर यह भी है कि इतना रात में जाना क्या समझदारी के साथ, समझदार होने के बाद भी ऐसी जगह पे चले जाना और घटना को कहीं ना कहीं न्योता देना, ये भी हम कह सकते हैं। मिथिलेश।
असे बिल्कुल सही कहा आपने कि शायद सुनसान हो जाता है पूरा स्थान, जो सुनसान रहता है देर रात तक तो शायद नहीं आना चाहिए, वरना कोई भी अप्रिय घटना हो सकती है। लेकिन जो आर्मी के अफसर हैं इस पूरे चीज़ों को उनके संज्ञान में है, सीनियर कमांडिंग ऑफिसर जो हैं इस पूरे चीज़ को लेकर जांच कर रहे हैं। लेकिन फिर से मैं वही बात कहूँगा कि आर्मी की तरफ से ये बात कही गई है कि ये जो स्थान है, ये जो पूरा एरिया है वो आर्मी के लिए है।
ठीक जी, हाँ
आर्मी के लोग अक्सर यहाँ पे आते जाते हैं और उस दिन भी वो रात को ग्यारह।
ठीक, फिलहाल मिथिलेश।